दोस्तो, क्या आप जानते हैं 6 बजे के बाद शरीर का अंतिम संसकार क्यों नहीं किये जाते और क्या आपको पता है मृत्यू के बाद क्या होता है और 24 घंटे बाद आत्मा घर क्यों आती है और मृत्यू के बाद 13 वीं क्यों मनाई जाती है क्या 13 दिनों तक मृतक की आत्मा गर पर रहती है नमबर एक मौत से कुछ घंटे पहले इंसान के पैरों के नीचे से और सोल चक्र डिस्कनेक्ट हो जाते हैं मतलब इंसान का धर्ती से कनेक्शन तूट जाता है और पैर ठंडे पड़ जाते हैं नमबर दो मरने के बाद इंसान का उसका संपूर्ण जीवन जन्म से लेकर मृत्यु तक फ्लेश बेक की तरह स्पीड से दिखता है अकॉर्डिंग टू साइंस ये सपना लगभग साथ मिनट का होता है उसके बाद ब्रेन शट डाउन हो जाता है और अंत में इंसान अपनी सु शरीर में रहने के कारण वो बॉड़ी को छोड़ने से मना करती है वो फिर से बॉड़ी में प्रवेश करने की काफी कोशिश करती है लेकिन वो असफल रहती है जैसे हमारे लिए किसी की मृत्यू को स्वीकार करना मुश्किल होता है वैसे ही आत्मा भी शरीर की मृत्यू को मानने से इंकार करती है शरीर छोडने के बाद आत्मा बॉडी के 15 फिट उपर हवा में तैर रही होती है वो अपने परिजनों को रोता हुआ देखती है उसके बारे में बोले गए शब्दों से किसी शोर की तरह सुनाई देते हैं नमबर पाँच हिंदू ग्रंथों के अनुसार रात के समय अंतिम संसकार नहीं किया जाता उसे सूर्य देव की पहली किरण के बाद ही जलाया जाता है अगर किसी व्यक्ति का अंतिम संसकार रात को किया जाए तो उसकी आत्मा प्रेत योनी में प्रवेश करती है जिसके बाद वो सदा के लिए हमारे डाइमेंशन यानि की आयाम में भटकती रहती है नमबर छे मृत्यू के बाद शव को एक पल के लिए भी अकेला नहीं छोड़ा जाता अगर शव को रात भर घर में रखा जाए तो संपूर्ण परिजन रात भर शव के पास जाकते हैं एक बार एक गाव में एक शव को कुछ पलों के लिए अकेला छोड़ दिया गया जिसके बाद बाहरी प्रेतों ने उसके उपर कबजा कर लिया और मृत बोडी ने पूरा गाव जला दिया गाव में हनुमान जी का एक मंदिर था मरी हुई बोडी जैसे ही हनुमान जी के मंदिर के सामने से गुजरी उन आत्माओं ने हनुमान जी की मूर्ती देखी और फिर डर कर उस बोडी को छोड़ दिया तब से लेकर आज तक कोई भी dead body को अकेले छोड़ने की गलती नहीं करता अंतिम समय में दो यमदूत आते हैं वो मरने वाले के साथ जैसा उसने संपूर्ण जीवन लोगों से व्यवहार किया था ठीक वैसा ही व्यवहार उसके साथ करते हैं अगर मरने वाला अच्छा आदमी है तो इजीली प्राण त्याग देता है परन्तु वो पापी है तो यमदूतों के टॉर्चर से वो तडप तडप कर मरता है जिसके बाद आत्मा को एक प्रकाशमय गुफा से होते हुए यमदूत यमलोक लेके जाते हैं रास्ते में वैतरणी नदी पार करते हुए आत्मा को जाना होता है ये नदी आग से लथपट होती है जिसने अच्छे कर्म किये है वो इजीली इस नदी को पार कर लेता है लेकिन अगर कोई पापी व्यक्ती है तो उसे काफी पीड़ा भोगनी पड़ती है उसके बाद उस आत्मा को यमराज के सामने खड़ा कर दिया जाता है फिर चित्र गुप्त जी उस व्यक्ती के पाप और पुन्य का लेखा जोखा यमराज के सामने रखते हैं उसके कर्मों के आधार पर उसे स्वर्ग या नर्क भेजा जाता है गरोड पुराण के अनुसार कुल 36 प्रकार के नरक है यहां बताई गई यातनाएं किसी की कलपना से भी खतरनाक है अगर कोई व्यक्ती सुईसाइड यानि आत्म हत्या करके प्राण त्यागता है तो उसे और भी कठिनाई सहनी पड़ती है क्योंकि उसने निर्धारित समय से पहले ही हार मान ली यह शरीर हमारा नहीं है यह किराय का मकान है जिसे कुछ समय के लिए यूज करने के लिए मिला है यह मिट्टी का है और एक दिन मिट्टी में ही मिल जाएगा गरुड पुराण के अनुसार हमारे वास्तविक जीवन में किये गए हमारे कर्म ही हमें नरक दिलाते हैं। उसके बाद अगर कोई साधु या तपस्वी है तो उसे मोक्ष की प्राप्ती हो जाती है। सबसे बड़ा सवाल ये सब बाते हमें कैसे पता। गरुड देव जिनका बल अतुल निये है वो अकेले साथ सो इंद्र को पराजित कर सकते हैं। असी विज्ञान को हम गरुड पुरान के नाम से जानते हैं। भगवत गीता में श्री कृष्ण ने कहा था आत्मा न तो पैदा होती है और ना ही वह मरती है। वो तो सिर्फ वस्त्र की तरह एक शरीर से दूसरे शरीर में प्रवेश करती है। मृत्यू तो केवल शरीर की होती है, आत्मा की नहीं। ये जीवन मृत्यू का चक्र यूँ ही चलता रहता है। इसलिए don't die before you are dead मरने से पहले कभी मत मरो। अंतिम समय में राम नाम सत्य है, इसलिए कहा जाता है क्योंकि वही संपूर्ण जीवन का सार है।